तो यहाँ पर लेके इस question में a plus i b है और यहाँ पर x plus i का whole square है यह जो term है यह real part है तो हम express कर पाएं expression को जहाँ पर हम conjugate ले पाएं या फिर modulus ले पाएं दुनों side पे तो answer हमारा आज जाएगा देखिए हम यहाँ पर modulus भी ले सकते हैं और conjugate से भी इससे पहले मने इस question आपको conjugate से करके दिखाया है तो अब मैं इसको modulus लेके करूँगा देखिए a plus i b आपने लिखा इसको expand कर दिए तो जाएगा x square plus i square plus 2xi divided by 2x square plus 1 फिर से इसको solve करते हैं और simplify a plus i b is equals to यहाँ पर आएगा x square minus 1 तोकि i, i की value under root minus 1 होती है i square करेंगे तो minus 1 आएगा plus 2xi upon 2x square plus 1 अब हम यहाँ पर conjugate में करेंगे दोनुस साइट पर modulus ले लेंगे एकी बात है अगर आप conjugate करेंगे तब भी उसी result पर पहुंचेंगे तो यहाँ पर देखें इस वाले expression में आप देखें यह जो expression लिखा है इसको और simplify करके लिखें x square minus 1 upon और upon वाले पार्ट को हम बाट के बाहर लिख सकते हैं तो कि यह always positive वह रहाएगा और real है तो ऐसे लिख सकते हैं कि यह इसी के नीचे लिखा रहें लिखते हैं 2x square plus 1 plus 2x upon 2x square plus 1 और यहाँ पर आई लिखो यह जो मारे पास expression लिखा है यही तो मौड के अंदर है अब जो मौड के अंदर वाला expression है इसे हमें solve करना है a यहाँ पर defined हो गया क्या है और b यहाँ पर defined हो गया तो जब भी किसी expression का मौड लेंगे तो उसको क्या लिखते हैं under root a square plus b square के इक्वाल तो यहाँ पर जैसे हमें model लिया और यह defined भी हो गया इस वाले expression को यहाँ लिखने के बाद कि यहाँ पर यह वाला part a है और यह वाला part b है तो यहाँ पर कितना आएगा a square plus b square और यहाँ पर क्या आएगा under root a square x square minus 1 upon 2x square 2x square plus 1 whole square plus b square b square means 2x 2x square plus 1 whole square अब तेखिए अब दोनों side पर क्या करेंगे square करते के square करेंगे तो यहाँ a square plus b square आजाएगा जो यहाँ पर आना था अब यहाँ पर जो part है उसको solve और simplify करके यह दिखा दें कि इसके equal आएगा यहाँ पर इस वाले part को बिटा दे रहें वो तो a और b को define करने के लिए में आपको बता जाएगा अब दीके square करेंगे तो कितना आएगा a square b square is equal to यहाँ पर भी square हट गया और आएगा x square minus 1 whole square और lcm क्या आएगा 2x square plus 1 whole square यह दुनों में है lcm square हम कर चुके हैं दुनों side पर square हट जाएगे और यहाँ पर क्या आएगा 4 x square अब देखिए कह रही सकते हैं इसको उपर वाले expression होगा x की power 4 plus 1 2x square plus 4x square यहाँ पर जो लिखा है उपर इसको हमने यहाँ लिखा है और नीचे वाले term को as it is और यह a square b square यहाँ पर कह दीए उसके साथ ही चला रहा है यहाँ पर हो जाएगा 2x square plus 1 whole square अब देखिए minus का 2x square और plus का 4x square क्या देगा plus का 2x square अब x की power 4 plus 1 plus का 2x square को हम क्या लिख सकते हैं x square plus 1 whole square और नीचे क्या आईगा 2x square plus 1 whole square यह पर a square b square क्या देखिए इसे देखिए यह जो स्टेप एग 2x square plus 4x square plus का 2x square x की power 4 plus 1 plus 2x square क्या होगा x square plus 1 का whole square और नीचे जो लिखा हुआ है वो ने carry कर दिया है यहापर और यह किसके equal है a square plus b square इस question को आप conjugate वाले method से भी कर सकते हैं और follow नहीं है यहाँ पर आप conjugate लेकर फिर first और second जैसे यहाँ पर आपने expression लिखा था a plus i b उसका conjugate ले सकते थे देखिए फिर से यहाँ पर जो expression लिखा है इसके बाद इसको अलग लग distribute करने के बाद आप conjugate लेके और first और second को इंट्रू कर दिजे तब भी इसके यहाँ पर आजमें एक्स्प्रीन कराँ question number 12 z1 एक complex number 2 minus i given है z2 एक complex number minus 2 plus i given है हमें find करना है real part of z1 z2 divided by z1 bar या conjugate of z1 तो सबसे पहले जो हम real part इसका find करेंगे तो a plus i b से compare करेंगे लेकिन उससे पहले हम इस पहले expression को तो solve करें देखें expression क्या है z1, z2 और z1 bar z1 की value रगदो 2 minus i है z2 की value रगदो minus 2 plus i है upon z1 bar z1 का conjugate अगर नहीं लिखा है conjugate तो i से पहले वाले sign को बदल दो बाकी कुछ changing करना है तो यहाँ पर z1 है 2 minus i इसका conjugate क्या होगा 2 plus i है तो यहाँ लिख दो 2 plus i अगले step में क्या होगा यह same टू कर दो minus 4 plus 2i और फिर minus i और plus minus 2 तो plus का 2i यहाँ पर टिकना हैगा minus i और minus i minus i square upon 2 plus i इसको आगे solve करेंगे तो टिकना जाएगा minus 4 और i square i square minus 1 होता है तो यहाँ को क्या मिलेगा minus 4 plus 1 minus 3 plus 4i upon 2 plus i तो जो expression आया पर क्या था minus 3 plus 4i upon 2 plus i अभी इसको और solve करेंगे 2 minus i इसके conjugate से उपर नीचे इंटु कर लोकिसके 2 plus i के conjugate से ऐसा क्यों कर रहे हैं ऐसा चले कर रहे हैं कि expression हमारा a plus i भी form में आएग अब यहाँ पर कितना होगा 3 to the 6 minus 6 और 3 minus 3i plus 3i 4 into 2 8i और यहाँ पर क्या हो जाएगा 4i into sorry minus i minus 4 i square divided by यहाँ पर लिखा है a plus b यहाँ पर लिखा है a minus b तो a square plus b square a square plus b square 4 और plus 1 तो यहाँ पर अब कितना आजाएगा i square 6 और यह तो minus 6 plus 4 minus 2 और प्लस 11i by 5 तो इसका real part कितना होगा इसको क्या लिख सकते है minus 2 plus 11i by 5 इसको a plus i भी फॉर्म में लिखो के तो minus 2 by 5 plus 11i by 5 तो real part इसका कितना होगा 2 by 5 यही real part होगा इसका z1 z2 और z1 bar का इसी expression को तो solve पर के लाएं अब देखें इसी question में second part भी है imaginary part of one upon z1 z1 bar अब देखें इसको कैसे approach करेंगे बहुत हो पहले हम इसको solve परते है इसको solve परेंगे one upon z1 z1 bar को तो z1 कितना होगा one upon two minus i और z1 bar bar का मतल इसका conjugate conjugate कितना हो जाएगा two plus i तो ये तो a minus b a plus b होगा two square i square कितना हो गया one by four plus one which is one by five इसमें imaginary part बताना है तो जब भी imaginary part नहीं हो तो 0 i कितना हो imaginary part of one upon z1 z1 bar is 0 क्योंकि compare करेंगे इसमें चेवल real number आ रहा है one by five तो मैं जब इसका नहीं होगा किसी बाद में को question number 13 बता रहा हूँ question number 13 में क्या जिया होगा है find the modulus and argument of complex number 1 plus 2i upon 1 minus 3i इस complex number का हमको modulus and argument find करना है तो जिस भी complex number का हमें argument या modulus find करना होगा उसे पहले standard form a plus ib में लखना पड़ेगा तो इस complex number को a plus ib में लिखने के लिए conjugate से उपर नीचे multiply करते हैं conjugate इसका denominator का तो denominator का conjugate क्या होगा 1 plus 3i और यहाँ पर क्या आएगा 1 minus 3i 2, 1 plus 3i अब उपर देखो कितना हो जाएगा 1 plus 3i 1 से पहले इंटू करेंगे इसको फिर 1 से इंटू करेंगे 3i को 2i multiplied by 1 is 2i 2i को multiply करेंगे 3i से दो क्या होगा 6i square 6i square और नीजे क्या होगा देखो यहाँ पर है a minus b a plus b ऐसा इक एक्स्पेशन है कि a minus b and a plus b इसको क्या हो जाएगा a square plus b square तो 1 square 3i square क्या होगा यह 1 minus 9i square i square की value क्या होगी minus 1 और minus यहाँ पर है तो यह हो जाएगा 1 plus 9 finally यहाँ पर 10 आएगा अब इस expression को देखो क्या लिख सकते हैं i square minus हो जाएगा तो यह आएगा minus 6 यहाँ आएगा minus 6 plus 1 minus 6 plus 1 इतना होगा minus 5 और यहाँ पर 3i 2i 5i divided by तो जब इसको अलाग अलाग divide करेंगे 3i आएगा minus 1 by 2 plus i by 2 तो मारे जो complex number था 1 plus 2i upon 1 minus 2i हमने अब वो से minus 1 by 2 plus i by 2 में reduce कर लिया अब हमको इस complex number का modulus निकालना है और argument बताना है कोई भी complex number अगर z है a plus ib तो उसकी जो कौन सी value निकालना है अब को modulus modulus क्या होता है under root a square plus b square तो यहाँ पर इससे जब compare करेंगे a plus ib से तो a की value है minus 1 by 2 plus i by 2 है तो इसकी modulus value क्या हो जाएगी minus 1 by 2 4 square plus 1 by 2 4 square 1 by 4 plus 1 by 4 इसे जाले जेंगे 2 by 4 यह 1 by root 2